हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, Asia Cup 2022 T20 format में 27 अगस्त से शुरू हो रहा है। इस बार के एशिया कप में बहुप्रतीक्षित भारत और पाकिस्तान का मुकाबला होना है और कम से कम दो बार, और अगर दोनों ही टीमें फाइनल में पहुंचती हैं तो दो, दोनों ही टीमें तीन बार आपस में टकराएंगी। आज के इस वीडियो में हम Asia Cup 2022 के दूसरे मुकाबले और भारत और पाकिस्तान के बीच होने वाले पहले मुकाबले के बारे में प्रीव्यू करेंगे। आपको बताएंगे दुबई में ये मुकाबला होने वाला है तो दुबई इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम का पिच कैसा खेल दिखाएगी, इसके अलावा दोनों ही टीमें कौन सी playing11 के साथ जाएंगी, मैच प्रीव्यू Match Prediction के साथ साथ एक बेहतरीन Dream11 Team भी बिल्कुल फ्री में आपको देते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन भी जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट आपको देने के साथ साथ सभी मैच की बेस्ट Dream11 Team भी बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। दोस्तों बात करें Asia Cup 2022 के लिए pitch Report की, तो दुबई के इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला होना है जो थोड़ा सा धीमा खेलती है और यहाँ पर तेज गेंदबाजों को भी अच्छी मदद मिलती है। लो स्कोरिंग मुकाबले देखने को मिलते हैं, हालांकि बहुत ज़्यादा कम स्कोर नहीं बनते हैं, लेकिन फिर भी ये एक ऐसा पिच है जहाँ पर 180 या 200 का स्कोर कम ही मैचों में दे, बनते देखने को मिलता है। वैसे कुल मिला के इस वेन्यू पर अब तक चौहत्तर टी ट्वेंटी मुकाबले हो चुके हैं, जिसमें पहले बैटिंग करने वाली टीम ने 34 मुकाबले जबकि चेज करने वाली टीम ने उनतालीस मुकाबले जीते हैं। बात करें एवरेज स्कोर की, तो पहले इनिंग का एवरेज स्कोर 142 जबकि दूसरे इनिंग का एवरेज स्कोर 124 का देखने को मिलता है। वेन्यू का हाईएस्ट टोटल श्रीलंका की टीम के पास है, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ 3 विकेट पर 211 रन बनाए थे 20 ओवर में। तो लोवेस्ट टोटल में वेस्टइंडीज की टीम इंग्लैंड के सामने मात्र 14.2 ओवरों में 55 रन बनाते हुए ऑल आउट हो गई थी। हाईएस्ट स्कोर चेज की बात करें तो अफगानिस्तानी टीम ने यूएई के खिलाफ चेज करते हुए 19.4 ओवरों में एक सौ तिरासी रन बना के मुकाबला जीता था। तो लोवेस्ट रन डिफेंड में ओमान की टीम ने अपने 134 रन को सक्सेसफुली हांगकांग के सामने डिफेंड करते हुए मुकाबला जीता था। इसके बाद दोस्तों हम बात करें इस वेन्यू पर दोनों टीमों के अलग-अलग परफॉर्मेंस के बारे में, तो यहाँ पर भारतीय टीम का प्रदर्शन काफ़ी निराशाजनक रहा है। भारतीय टीम ने इस वेन्यू पर कुल मिला के 4 मुकाबले खेले हैं, जिसमें से 2 जीत और 2 हार में का मुंह देखना पड़ा है और जीतने वाली दोनों ही मुकाबले दो कमज़ोर टीमों के खिलाफ जीते हैं और स्कॉटलैंड और नामीबिया जैसी टीमों के खिलाफ जीत के यहाँ पर अपना रिकॉर्ड बनाया है। जबकि लोएस्ट लास्ट हुए मैच में हम अगर हम बात करें तो पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के सामने भारतीय टीम को यहाँ पर हार का सामना करना पड़ा था।
हारे हुए मुकाबलों की बात करें तो।
वहीं पर पाकिस्तानी टीम का ये स्टेडियम अभेद किला के जैसे है और कुल मिला के 28 टी ट्वेंटी मुकाबले में 16 मुकाबले जीते हैं, 11 मुकाबलों में हार का सामना करना पड़ा है और एक मुकाबला रिजल्ट नहीं निकल सका था। हालांकि ओवरऑल टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर हम देखें तो भारतीय टीम काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से डोमिनेट करती नज़र आती है और दोनों ही चिर प्रतिद्वंदी देशों के बीच नौ टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं, जिसमें भारतीय टीम ने सात मुकाबले तो पाकिस्तानी टीम ने केवल दो मुकाबलों में जीत हासिल की है। बात करें दोस्तों दोनों ही टीमों की playing11 के बारे में तो जहां पर पाकिस्तानी टीम के लिए उनके playing11 में बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, फखर जमान, हैदर अली, आसिफ अली, खुशदिल शाह, शादाब खान, मोहम्मद नवाज, मोहम्मद वसीम जूनियर, हारिस राउफ और नसीम शाह खेलते नजर आ सकते हैं। तो भारतीय टीम की बात करें तो यहाँ पर रोहित शर्मा के साथ के एल राहुल, विराट कोहली, सूर्यकुमार यादव, ऋषभ पंत, हार्दिक पांड्या, रविंद्र जडेजा, भुवनेश्वर कुमार, आवेश खान, युजवेंद्र चहल और अर्शदीप सिंह की playing11 में जगह बनती नजर आ सकती है। मैच प्रीव्यू की बात करें दोस्तों तो दोनों ही टीमें टक्कर की हैं और भारतीय टीम ने हालांकि पिछले भिड़ंत से पहले काफ़ी हद तक डोमिनेट करती आ रही थी लंबे समय से, लेकिन टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के हाथों मिली करारी मात के बाद यहां पर मुकाबला बराबरी का हो गया है और दोनों ही टीम के अहम तेज गेंदबाज पाकिस्तान के लिए शाहीन शाह अफरीदी और भारत के लिए जसप्रीत बुमराह की अनुपस्थिति में मैच का पलड़ा बराबरी पर भी आ गया है। तो यहाँ पर हम उम्मीद कर सकते हैं 50-50 का मुकाबला देखने को मिल सकता है। टॉस जीतने वाली टीम थोड़ा सा फेवरेट नज़र आ सकती है। दोस्तों साथ ही अगर आप Fantasy Cricket खेलते हैं तो उसके लिए हम जो टीम रिकमेंड करने वाले हैं उससे पहले आपसे कहना चाहेंगे टॉस के बाद फाइनल playing11 से इस टीम को जरूर स्किप कर लेना है। हमने विकेट कीपर के तौर पर मोहम्मद रिजवान को, जबकि बैटिंग ऑप्शन में रोहित शर्मा, विराट कोहली, लोकेश राहुल और बाबर आजम को पिक किया है। ऑलराउंडर के विकल्प में हार्दिक पांड्या और शादाब खान हैं, जबकि गेंदबाजी विकल्प में युजवेंद्र चहल, भुवनेश्वर कुमार, हारिस राउफ और मोहम्मद वसीम हमारे लिए गेंदबाजी करेंगे। टीम का कैप्टन हमने हार्दिक पांड्या को, जबकि वाइस कैप्टन के रूप में मोहम्मद रिजवान को पिक किया है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।